केंद्र सरकार प्याज के निर्यात पर लगे प्रतिबंध को हटा सकती है। घरेलू बाजार में इसकी कीमतों में गिरावट को देखते हुए इस पर जल्द फैसला लिया जा सकता है। इस संबंध में समीक्षा बैठक इसी सप्ताह होने की उम्मीद है। वहीं गौरतलब है कि देश में प्याज के उत्पादन में गिरावट आने और तीन महीने में कीमतें दोगुनी से अधिक हो जाने के बाद सरकार ने 8 दिसंबर को इसके निर्यात पर 31 मार्च 2024 तक के लिए रोक लगाई थी। मामले से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि पिछले 10 दिनों में खरीफ प्याज की आवक बढ़ी है। बाजारों में 15,000 क्विंटल प्रति दिन से अधिक की आवक जारी है। आवक बढ़ने से दाम करीब 20 फीसदी घटकर पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के स्तर पर आ गया है। पिछले महीने की तुलना में लगभग 35 प्रतिशत दाम घटे हैं। इससे घरेलू बाजार में भी दाम घटने लगे हैं। अधिकारियों के मुताबिक कीमतों में गिरावट के बावजूद सरकार घरेलू बाजार में रियायती बिक्री अभी जारी रखेगी। साथ ही एसीसीएफ, नेफेड समेत कई अन्य कोऑपरेटिव से खरीद भी लगातार जारी है। अब तक सरकार ने पच्चीस हजार टन खरीद कर घरेलू बाजार में उपलब्धता सुनिश्चित की है। वहीं बफर स्टॉक में पड़े पाँच लाख टन रबी प्याज में से सरकार ने सहकारी संस्था नेफेड और एनसीसीएफ के माध्यम से तीन दशमलव शून्य चार लाख टन प्याज बाजार में उतारा है। इसके चलते प्याज की अखिल भारतीय औसत खुदरा कीमत एक महीने पहले की तुलना में सत्ताईस दशमलव अंठावन प्रतिशत घटकर बयालीस रुपये प्रति किलोग्राम रह गई है। सत्रह अगस्त को प्याज के निर्यात पर चालीस प्रतिशत की ड्यूटी लगाई गई। पहली बार सरकार ने इतनी बड़ी ड्यूटी लगाई। वहीं बफर स्टॉक के लिए अब तक पच्चीस हजार टन प्याज खरीदा है। बफर स्टॉक बनाए रखने और घरेलू उपलब्धता को बढ़ाने और कीमतों को नियंत्रण में रखने के मकसद से बाजार में हस्तक्षेप करने के लिए प्याज की खरीद कर रही है। वित्त वर्ष 2023 और 24 के लिए बफर स्टॉक लक्ष्य बढ़ाकर सात लाख टन कर दिया गया है, जबकि पिछले साल का वास्तविक स्टॉक तीन लाख टन का था। वहीं एक बार फिर से बताते चले कि केंद्र सरकार प्याज के निर्यात पर लगे प्रतिबंध को हटा सकती है। घरेलू बाजार में इसकी कीमतों में गिरावट को देखते हुए इस पर जल्द फैसला लिया जा सकता है। इस संबंध में समीक्षा बैठक इसी सप्ताह होने की उम्मीद है। वहीं गौरतलब है कि देश में प्याज के उत्पादन में गिरावट आने और तीन महीने में कीमतें दोगुनी से अधिक हो जाने के बाद सरकार ने 8 दिसंबर को इसके निर्यात पर 31 मार्च 2024 तक के लिए रोक लगाई थी। मामले से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि पिछले 10 दिनों में खरीफ प्याज की आवक बढ़ी है। बाजारों में 15,000 क्विंटल प्रति दिन से अधिक की आवक जारी है। आवक बढ़ने से दाम करीब 20 फीसदी घटकर पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के स्तर पर आ गया है। पिछले महीने की तुलना में लगभग 35 प्रतिशत दाम घटे हैं। इससे घरेलू बाजार में भी दाम घटने लगे हैं।